अयोध्या में राम लला की प्रान प्रतिष्ठा के दौरान 11 दिनों का अप्वास रखने के बाद अब देश के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी शारदिय नवरात्र का व्रत रखे हैं 9 दिनों तक वो व्रत पर ही रहेंगे PM मोदी शक्ती साधना में लीन है, PM मोदी ने नवरात्र पर देश वासियों को शुभकामनाई दी पहले दिन PM ने सोशल मीडिया प्लाटफोम एकस पर देश वासीयों को नवरात्र की शुभकामनाई दी और माता के पहले स्वरूप मा शैल पुत्री के बारे में भी बताया नवरात्र के पहले दिन पीम ने महराश्टर के वाशिम में पोहरा देवी में जगदंबा माता मंदिर में पूजा आरचना की बंजारा समुदाय का पोहरा देवी की जगदंबा माता के इस मंदिर में अटूट श्रधा है मंदिर में अध्यात्मिक अनुष्ठानों के बाद प्रधान मंतری नरेंद्र मोदी ने संत सेवालाल महराज और संत रामराव महराज की समाधियों पर श्रधानजली भी अरपित की लेकिन ये कोई पहला मौका नहीं जब प्रधान मंत्री ने आस्था के प्रती इतनी जादा पूजा पाठ और इतनी सारी चीजे की हो इससे पहले भी प्रधान मंत्री को आपने देखा होगा जब वो केदार नाथ से और भी 3-4 किलो मीटर उपर गुफा में ध्यान लगाते नजर आए रॉक मेमोरियल आपको याद होगा जहां पर प्रधान मंत्री ने 45 मिनट वक्त जो है गुजारे थे आईए अब जानते हैं पियम मोदी इन 9 दिनों में क्या रूटीन फॉलो करते हैं 9 दिन उपवास के दौरान वो केवल केवल एक बार फल खाते हैं मोदी शाम को नीमबू पानी पीते हैं गुजरात में उनके करीब रहे जानकारों का ये भी कहना है कि नवरात्र के दौरान साबू दाने से बनी डिश खाने की अनुमती रहती है लेकिन मोदी जी ये भी नहीं खाते इस दौरान हमेशा के तरह प्रधान मंत्री रोज सुभा योग करते हैं और ध्यान भी लगाते हैं वरत के दौरान व्यस्त दिन चरिया के बावजूत प्रधान मंत्री रोज सुभा पूजा जरूर करते हैं मोदी जब गुजरात के मुख्यमंत्री हुआ करते थे तो नवरात्र के दौरान आम दिनों की तुलना में एक घंटे पहले रात करीब दस बजे ही काम निप्टा करते थे और बतौर प्रधान मंत्री अब वो ऐसे कोई छूट नहीं लेते हैं अभी भी उनका वही रुटीन है जो वो बतौर मुख्यमंत्री फॉलो किया करते थे देश के प्रधान मंत्री होने के बाद भी इतने व्यस्त होने के बाद भी उनकी शक्ती साधना आप देखिए नौ दिन का व्रत फलहार पर रहना और सिर्फ एक बार पानी पीना नीमू पानी के सहारे पूरे दिन रहना वाकई में काफी कठिन अपने उप्वास को लेकर प्रधान मंत्री जादा बाते नहीं करते उन्होंने 2012 में अपने ब्लॉग में पहली बार अपने नवरात्र के वरत के बारे में बताया था विजय दश्मी के दौरान मोदी जी शस्त्र पूजन में भी हिस्सा लेते रही है गुजरात के मुख्यमंत्री के रूप में वो गांधी नगर स्थित आवास पर पुलिस और सुरक्षा कर्मियों के बीच विजय दश्मी पर स्वयम शस्त्र पूजन करते थे प्रधान मंत्री के रूप में जब पहली बार 26 सितंबर को वो अमेरिका पहुँचे थे इससे ठीक एक दिन पहले शारदिय नवरातर शुरू हो चुके थे और प्रधान मंत्री पिछले करीब 35 सालों की तरह इस बार भी पूरे 9 दिन के उपास पर थे 30 सितंबर को राश्रपती बराक उबामा ने वाइट हाउस में प्रधान मंत्री के सम्मान में भोज दिया मगर मोदी ने केवल गुनगुना पानी ही पिया उस वक्त बराक उबामा राश्रपती थे और सोचे सिर्फ गुनगुना पानी प्रधान मंत्री ने पिया डिनर में अमेरिकी मीडिया प्रधान मंत्री के इस बात से बहुत प्रभावित हुई जादा तर अमेरिकी अख़वारों में उनके इस श्रद्धा भाव पर कई खबरे चपी ये लगभक स्पष्ट है कि पिछले करीब 40 सालों से भी जादा का वक्त हो चुका है प्रधान मंत्री इसी तरहा 9 दिन उपवास रखते आ रही है एक बार उन्होंने अपने ब्लॉग में और कविता संग्रा साक्षी भाव में लिखा था नवरात्र के उपवास उनका वार्षिक आत्मशुधी व्यायाम है जो उन्हें हर रात अंबे मा के साथ बाच्चित करने की शक्ती और शमता प्रधान करता है प्रधान मंत्री मोधी, चैत्र और शारदिय दोनों ही नवरात्र पर वरत रखते हैं तो काफी लंबे समय से पियम मोधी नौ दिन के वरत को रखते आ रहे हैं और इससे पहले आपने देखा होगा अयोध्या में जब रामरला के प्रान प्रतिष्ठा होनी थी तो ग्यारा दिनों से ही वो उपवास पर थे तो इतनी ज़ादा भक्ती और इतनी ज़ादा शक्ती साधरा मेलीर प्रधान मंत्री की तस्वीरे आपने देखी हैं एक बार फिर प्रधान मंत्री ने इस बार भी नवरात्र के 9 दिन वरत रखे हैं